गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, सभी व्यूअर्स को, सभी सब्सक्राइबर्स को दीपावली की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएँ और बधाई। दोस्तों, चैनल पर सभी का हार्दिक हार्दिक अभिनंदन है, स्वागत है। और जो भी चैनल पर नए हैं और पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करते चलें, शेयर भी कर दें वीडियो को, पसंद आता है तो लाइक भी करें। कंटिन्यू नोटिफिकेशन लगातार लेटेस्ट अपडेट का मिलता रहे, इसके लिए बेल आइकॉन पर प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बहुत सारे मुद्दों पर चर्चा करने वाले हैं और जिसके अंतर्गत ओबीसी आरक्षण का मामला भी है, जिसमें कि तेरह प्रतिशत पर होल्ड रखा गया है छह सब्जेक्ट्स को, और कारण बताया गया है कि यहाँ पर हाई कोर्ट में जो याचिकाएं लगी हैं और उसके कारण जो स्टे दिया गया है, तो गवर्नमेंट ने एक बीच का रास्ता निकालते हुए शेष चौदह प्रतिशत पर नियुक्ति कर दी है और जिन विषयों में याचिकाएं नहीं लगी हैं वहां पर पूरा का पूरा सत्ताईस प्रतिशत दे दिया गया है, जिसकी वजह से काफ़ी असमानता देखने को मिली है, गवर्नमेंट का विरोध भी हो रहा है और इस प्रकार से ओबीसी पर सरकार की दोहरी नीति सामने आई है। उसके बाद में दोस्तों, आचार संहिता समाप्त हो चुकी है और जो शेष अभ्यर्थी बचे हैं जिनको की ज्वाइनिंग लेटर जारी किया जाना है और चुनाव के चलते इनको रोक लिया गया था, तो कब तक गवर्नमेंट इसको जारी करेगी। उसके बाद में दोस्तों, ट्राइबल डिपार्टमेंट जिसकी ज्वाइनिंग का इंतजार सभी अभ्यर्थी काफ़ी बेसब्री से कर रहे हैं, लेकिन डीपीआई के एक महीने के बाद भी अभी तक ये मेरिट लिस्ट भी जारी नहीं कर पाया है, ना तो वर्ग एक की और ना ही वर्ग दो की। इस प्रकार से दोस्तों, जो ट्राइबल डिपार्टमेंट है वाकई में पिछड़ा हुआ डिपार्टमेंट है और डीपीआई से ये कदम से कदम मिलाकर बिल्कुल नहीं चल पा रहा। इसके संबंध में भी हम बात करने वाले हैं कि आखिर कब तक ये जारी करेगा अपनी फाइनल मेरिट लिस्ट और अधिकारियों से जो बात हुई है उसके संबंध में भी हम चर्चा करेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले हम यहाँ पर बात कर लेते हैं कि जो छह विषय हैं और जिनको कि तेरह प्रतिशत होल्ड पर रखा गया है और उसके अभ्यर्थी किस प्रकार से परेशान हैं। सोशल मीडिया पर भी ये मुद्दा काफ़ी उछला हुआ है और काफ़ी सर्कुलेट है। तो आइए दोस्तों, एक न्यूज़पेपर की कटिंग के माध्यम से हम इसके थोड़ा इंटीरियर में जाने का प्रयास करते हैं कि किस प्रकार से पिछड़ा वर्ग विकासमोर्चा ने आरोप लगाया है गवर्नमेंट पर कि ओबीसी पर जो दोहरी नीति सरकार खेल रही है ये बिल्कुल आगे आने वाले समय में उसके लिए घातक सिद्ध हो सकती है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर सीधा आरोप लगाया गया है कि शिक्षक भर्ती में आरक्षण का पालन किया जाए और ये आरोप लगाया है पिछड़ा वर्ग विकासमोर्चा ने। उन्होंने कहा है कि जो भी नियम है उसका पालन सुचारू रूप से नहीं किया गया इस शिक्षक भर्ती में, तो उन्होंने इस पर जो है पालन करने की मांग की है गवर्नमेंट से। संघ के प्रांतीय अध्यक्ष महेंद्र सिंह ने बताया कि शिक्षक पात्रता परीक्षा में विभाग द्वारा भेदभाव किया जा रहा है और स्कूल शिक्षा विभाग के उच्च माध्यमिक शिक्षक भर्ती में पांच विषयों तथा माध्यमिक शिक्षकों के दो विषयों में ओबीसी तेरह प्रतिशत पद न्यायालय से कोई स्थगन आदेश न होने के बाद भी होल्ड कर दिए गए हैं। दोस्तों, जो भर्ती का आरक्षण का मामला है वह सुप्रीम कोर्ट का जो निर्णय दिया गया था इंदिरा साहनी के मामले में, उससे सुचारू रूप से चल रहा है और उसके आधार पर यदि हम बात करें तो ये आरक्षण पूरी भर्ती पर लागू होता है, पर्टिकुलर किसी विषय पर नहीं।
और इसके कारण ओबीसी वर्ग के चयनित जो हजारों नियुक्ति प्राप्त करने वाले शिक्षक थे उनको ज्वाइनिंग नहीं मिल पा रही। वहीं पर ईडब्ल्यूएस के 10% के अनुपात में सभी पदों को भर दिया गया है और इस प्रकार का जो भेदभाव मेरिटोरियस स्टूडेंट पर किया गया है ये बिल्कुल भी उचित नहीं है। आरोप लगाया गया है कि इस प्रक्रिया में भर्ती एवं आरक्षण नियमों का पालन नहीं हो रहा है और इस संबंध में पूर्व सीएम को ज्ञापन सौंपा गया। ज्ञापन प्रस्तुत कर यह मांग की गई कि सरकार की मनमानी पूर्ण कार्यवाही पर रोक लगाई जाए तथा रोके हुए आदेश 27% आरक्षण पर ही लागू कर दिए जाएं और उनको जारी किया जाए। इस प्रकार दोस्तों जो पिछड़ा वर्ग विकासमोर्चा है उन्होंने सीधे सरकार पर, गवर्नमेंट पर निशाना साधा है और 13% होल्ड को हटाए जाने की मांग की है कि ना तो हाई कोर्ट के द्वारा किसी प्रकार का कोई स्टे दिया गया, ऐसा उनका कहना है, मानना है। और बहुत ही जल्द 27% आरक्षण के सामने जो भी अभ्यर्थी 13% होल्ड पर आ गए हैं तो उनको भी नियुक्ति दी जानी चाहिए। अब दोस्तों जैसा कि हम सब जानते हैं कि उपचुनाव कंप्लीट हो चुके हैं और बीजेपी 3 सीटों पर अपनी जीत सुनिश्चित कर चुकी है, केवल रैगांव की सीट पर ही उसको हार का सामना करना पड़ा है। अब दोस्तों ये उपचुनाव कंप्लीट हो चुके हैं, गवर्नमेंट का ध्यान पूर्व में पूरा उपचुनाव पर था, इसलिए शिक्षक भर्ती को नेग्लेक्टेड किया जा रहा था, उसकी ओर विशेष ध्यान नहीं दिया जा रहा था। अब चूंकि चुनाव संपन्न हो चुके हैं और बीजेपी काफ़ी मजबूत स्थिति में आ गई है, 3 सीट्स पर ये जीत चुकी है, तो निश्चित रूप से दोस्तों अब जो शेष अभ्यर्थी बचे हैं आचार संहिता के कारण जिनको की ज्वाइनिंग नहीं दी गई थी उनको भी जल्द से जल्द ज्वाइनिंग लेटर कर दिए जाएंगे और संभावना व्यक्त की जा रही है कि जैसे ही दिवाली के बाद में कोई सा भी दिन वर्किंग डे होता है उस समय ये लेटर जारी कर दिए जाएंगे और उनको भी वापस अपने अपने स्कूलों में भेज दिया जाएगा। और दोस्तों दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि उनकी सीनियरिटी किसी भी प्रकार से प्रभावित नहीं होगी। जैसा कि पूर्व में लेटर जारी किया गया था उनको उसी दिनांक से नियुक्त माना जाएगा जिस दिनांक से पूर्व में और भी जो भी अभ्यर्थी थे, कैंडिडेट थे, चयनित शिक्षक थे जिनको ज्वाइनिंग दी गई थी, तो वही दिनांक इनके लिए भी लागू होगी। तो इस प्रकार से दोस्तों जो सीनियरिटी है वो प्रभावित नहीं होगी। चलिए अब हम बात कर लेते हैं ALLIED सब्जेक्ट की। तो दोस्तों ALLIED सब्जेक्ट का जो निर्णय है वह हाई कोर्ट पर डिपेंड है, क्योंकि अब आगामी समय में 10 नवंबर को इसकी सुनवाई होना है। और दोस्तों जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले भी वीडियो के माध्यम से बताया था कि गवर्नमेंट को 2 सप्ताह का समय दिया गया था कि वो अपना डेटा कलेक्ट करें कि कितने कैंडिडेट उनके विभाग में ALLIED सब्जेक्ट से संबंधित काम कर रहे हैं और ऐसे कितने चयनित ALLIED सब्जेक्ट वाले हैं जो कि वर्ग 1 में सिलेक्ट हुए हैं, तो उनका पूरा फाइल बनाना है, उनकी पूरी फाइल को कंपाइल करना है और कोर्ट को सामने उसको प्रस्तुत करना है। उसके बाद में ही कुछ निर्णय लिया जा सकेगा। और निश्चित रूप से दोस्तों गवर्नमेंट ने इसके लिए एक लेटर जारी किया था ऑफिशियल, मैंने आप लोगों को बताया भी था, और उस लेटर में उन्होंने पूरी जानकारी मांगी थी कि कितने अभ्यर्थी हैं, कितने शिक्षक हैं जो कि वर्ग एक में ALLIED सब्जेक्ट के साथ में काम कर रहे हैं। तो निश्चित रूप से गवर्नमेंट ये डाटा प्रस्तुत कर देगी और हाईकोर्ट का जो भी निर्णय होगा वह ALLIED सब्जेक्ट पर और गवर्नमेंट पर मान्य किया जाएगा। उसके बाद में दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं कि ट्राइबल डिपार्टमेंट। ट्राइबल डिपार्टमेंट हमेशा से ही डीपीआई को फॉलो करता आया है। जैसे जैसे लिस्ट डीपीआई की आती है उसके लगभग एक महीने के अंतर से ट्राइबल डिपार्टमेंट में भी अपना काम स्टार्ट किया जाता है। और इस प्रकार से यदि हम देखें तो दोस्तों डीपीआई के द्वारा जो लिस्ट जारी की गई थी 5 अक्टूबर को और 6 अक्टूबर से ज्वाइनिंग कर दी गई थी और लगभग एक महीना हो चुका है, तब बहुत ही जल्द दीपावली के बाद में ये अपनी मेरिट सूची जारी कर देगा और ज्वाइनिंग की प्रक्रिया को भी बहुत ही जल्द कंप्लीट करेगा। अब दोस्तों ऑफिसर से बात की जाती है तो हालांकि ये काफ़ी गुमराह करते हैं, जितने भी ऑफिसर से हम बात करते हैं उतने ही जवाब हमको देखने को मिलते हैं, लेकिन काम तो करना है और ट्राइबल डिपार्टमेंट में सबसे ज़्यादा शिक्षकों की कमी है तो बहुत ज़्यादा देर इसमें नहीं होना है और बहुत ही जल्द ट्राइबल डिपार्टमेंट भी अपनी मेरिट लिस्ट जारी करेगा और सभी शिक्षकों को जो कि ट्राइबल में चयनित हैं उनको नियुक्ति प्रक्रिया में शामिल कर लिया जाएगा और उनको भी अपने अपने विद्यालयों में पहुंचा दिया जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर हमने बात की कि 13% होल्ड को हटाने की मांग की गई है मोर्चा के द्वारा। ALLIED सब्जेक्ट वालों की भी स्थिति काफ़ी अच्छी है, वो भी जीत की तरफ बढ़ रहे हैं और ट्राइबल डिपार्टमेंट भी अब अपनी भर्ती को बहुत ही जल्द कंप्लीट करने की दिशा में आगे बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। तो दोस्तों जो भी लेटेस्ट अपडेट आती है कि कब मिलेगी जो शेष चयनित शिक्षक हैं उनको ज्वाइनिंग। और दोस्तों एक मुद्दा और है कि जो अभ्यर्थी WAITING लिस्ट वाले हैं, अब उन WAITING लिस्ट वालों के लिए भी जब लोक शिक्षण संचालनालय में बात की गई तो उन्होंने कहा है कि दिसंबर के आसपास उनकी भी भर्ती कर ली जाएगी। तो दोस्तों सभी को शुभकामनाओं के साथ में दीपावली की हार्दिक हार्दिक बधाई। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद। जय हिंद।